भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने जिसको तड़ीपार कहा उसको भारत का नागरिक तड़ीपार नहीं कह सकता। अगर जरा भी नैतिकता है तो वो टकला Amit shah इस्तीफा दे के यहाँ मैदान में। Yes yes.
जिस तरह से अंग्रेज देश को लूटना आए थे ना, ये मोदी और Amit shah भी देश को लूटने के लिए आए केवल।
वो तड़ीपार है, वो तड़ीपार है। इस देश का दुर्भाग्य है, जिस कुर्सी को सरदार पटेल ने सुशोभित किया उस कुर्सी पर तड़ीपार आज बैठा है। अंग्रेजों के पिट्ठू और दलाल बैठे हैं।
बिल्कुल होशोबाजी से बोल रहा हूँ, मोदी जी के ऊपर बलात्कार का सुनिए, बलात्कार का एलिगेशन लगा कि जब मुख्यमंत्री थे तो उस लड़की का बलात्कार हुआ और लेकिन संजय सिंह उसके वकील बताए जाते हैं।
सन्यासी आदमी के,
अरे सन्यासी कैसे है, उनकी शादी हो चुकी थी। जो अपनी पत्नी को छोड़ के भाग जाए वो सन्यासी होता है? सन्यासी किसे कहते हैं? मोदी जी पर खुद बलात्कार का एलिगेशन है।
दोनों गुंडे और मवाली हैं।
भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश को शर्मसार कराया।
जुडिशियरी पे इनका कब्जा है।
किसका?
इनका कब्जा है।
बोले किसका?
अरे बीजेपी भारतीय जनता पार्टी कब्जा है, जो अपने जनता को, अपने बच्चों को मरने पर मौत के मुंह में डाल दे, उसको पूछने का काम करेंगे।
नहीं, Nupur Sharma सस्पेंड होने से हमारा क्या लेना देना, जेल जानी चाहिए, जेल जानी चाहिए ना वो तो। बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा उनके घर पे? मतलब MODI, man of destructive idea, जिसके पास विध्वंसकारी
18 घंटे अडानी और अंबानी के दलाली करता है। मीडिया के माध्यम से वो अपने आप को शेर बताने की कोशिश कर रहा है, 56 इंची। वो शेर वेर कुछ नहीं है, वो कायदे में अडानी अंबानी का शेरू है, शेरू है, शेरू।
वो टकला बोला है और प्रधानमंत्री को चोर बोला है।
किसके? बताता हूँ, उसका जवाब दे दे। उसे गाली देने का काम होना चाहिए, उसे जेल में भेजने का। अरे मैं जेल में होना चाहिए ऐसे लोगों को जो अपने लोगों की हत्या करा रहे हैं।
डालेंगे आप?
जो हर शहरों में आग लगी हुई है, किसके वजह से लगी है? भारतीय जनता पार्टी की वजह से लगी है।
Nupur Sharma के बयान ने पूरे हिंदू भारत को शर्मसार कर दिया गया है। 57 Arabik Country ने, islamic Country ने भारत को टारगेट बना लिया है जब से Nupur Sharma ने प्रॉफिट मोहम्मद के ऊपर टिप्पणी करी है। कैसे देख रहे हैं?
बहुत बुरी तरीके से देख रहे हैं। हिंदुस्तान की पूरी इज्जत इन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने दांव पे लगा दी है। और जब भारतीय मुसलमान किसी बात को रख रहे हैं उसे तो मानने के लिए मोदी बिल्कुल तैयार नहीं है। लेकिन जब अरब देशों ने दबाव बनाया तो Nupur Sharma को जेल भेजने की बजाय केवल पार्टी से सस्पेंड किया गया है। Nupur Sharma ने Nupur Sharma नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश को शर्मसार कराया।
तो आपको तो खुश होना चाहिए, Nupur Sharma सस्पेंड हो गई।
नहीं, Nupur Sharma सस्पेंड होने से हमारा क्या लेना देना, जेल जानी चाहिए, जेल जानी चाहिए ना वो तो। सुप्रीम कोर्ट के बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा उनके घर पे?
FIR दर्ज हुई है तो
बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा उनके घर पे?
सस्पेंशन से क्या होता है?
पिंजरा तोड़ के जो है लोग भीतर हैं, FIR दर्ज हुई है तो इसे क्यों नहीं गिरफ्तार किया गया?
जेल में क्यों
डॉक्टर कफील को जो है बिना बात जो है 6, 7, 8 महीने तक गिरफ्तार किया गया।
जेल में क्यों डाला गया उसको? Nupur Sharma को जेल में डालना चाहिए।
विकल्प क्या है कांग्रेस पार्टी के पास? Amit shah तो लगातार ये कह रहे हैं कि नामो निशान मिटा देंगे कांग्रेस।
किसका नामो निशान? कांग्रेस का नामो निशान? Congress India, India is Congress. Congress का नाम मिटा देगा कोई? अरे नहीं, मोदी कुछ नहीं, नहीं मोदी मतलब MODI, man of destructive idea, जिसके पास विध्वंसकारी है।
मोदी Amit shah कौन है इस देश का मालूम है आपको? कौन है?
कोई नहीं है।
देश को लूटना आए हैं, देश को लूटना है।
अडानी अंबानी के चौकीदार।
जिस तरह से अंग्रेज देश को लूटना आए थे ना, ये मोदी और Amit shah भी देश को लूटने के लिए आए, केवल देश लूट लिया इन्होंने पूरा।
क्या क्या क्या?
दोनों गुंडे और मवाली हैं, कोई बात नहीं,
जेल जाएंगे आप?
कोई डरता नहीं है, कांग्रेस से डरते नहीं है जेल से।
जाएंगे।
अभी भी इन्होंने कांग्रेस से कितने भेज रहे हैं, अगर ये डरने था क्यों जेल भेज रहे हैं कांग्रेस को? कांग्रेस से डरता नहीं है जेल जाने से।
सुनिए, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने जिसको तड़ीपार कहा उसको भारत का नागरिक तड़ीपार नहीं कह सकता। अगर जरा भी नैतिकता है तो वो टकला Amit shah इस्तीफा दे के यहाँ आए मैदान में।
टकला बोलेंगे, टकला बोलेंगे, आप उसको टकला बोलेंगे?
यस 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 यस,
Home Minister को, Home Minister को।
अरे जब बाल नहीं है तो क्या कहेंगे?
वो तड़ीपार है, वो तड़ीपार है। इस देश का दुर्भाग्य है, जिस कुर्सी को सरदार पटेल ने सुशोभित किया उस कुर्सी पर तड़ीपार आज बैठा है। अंग्रेजों के पिट्ठू और दलाल बैठे हैं, इसलिए कांग्रेस को प्रताड़ना झेलनी पड़ रही है।
बहुत मेहनत, 18 घंटा वर्क करने वाले को आप देखिए टकला
बर्बाद कर दिया 18 घंटे में, पिछले 8 साल में।
देश को बेच दिया। Home Minister है, Prime Minister है।
सबसे ज्यादा तरक्की अगर की है इस देश में तो Amit shah के बेटे ने की है, जिसके अकाउंट में 50,000 रुपए से ले जब दे तो 16 लाख रुपए उसके अकाउंट में पहुंच जाते हैं, 16,000 करोड़। तो सोचिएगा तरक्की किसने की है।
और 18 घंटे सुनो, और 18 घंटे तरक्की नहीं करी, अडानी अंबानी की दलाली करी है 18 घंटे।
और बीसीसीआई का एक मूर्ख है वो, उनका देखिए, उनका जो बेटा है उसी जिस व्यक्ति को सामने मीडिया के सामने नहीं बोला जाता, उस मूर्ख व्यक्ति को बीसीसीआई में बड़े पद पर बैठाना, तो ये सोचिएगा ये विकास किसका हो रहा है? ये विकास हो रहा है सिर्फ गुजरातियों के उन लोगों का जो पूरे देश को बेच करके अपने अकाउंटों में भर रहे हैं।
अच्छा,
अडानी अंबानी का दलाल है, 18 घंटे काम कुछ नहीं करता, 18 घंटे अडानी और अंबानी के दलाली करता है, समझ गए। और जिसे ये दे और जिसे अपने मीडिया के माध्यम से वो शेर बताने की कोशिश कर रहा है, जिसे मीडिया के माध्यम से वो अपने आप को शेर बताने की कोशिश कर रहा है 56 इंची, वो शेर वेर कुछ नहीं है, वो कायदे में अडानी अंबानी का शेरू है, शेरू है, शेरू।
एक बात और कहना चाहता हूं कि 56 इंच का ये झूठ फैलाया जाता है। अरे यार, 56 इंच का सीना तो दारा सिंह का भी नहीं था, उनका भी 53 इंच का था। तो ये सोचिएगा, ये इनके सबसे हर चीज में झूठ बसा है। ये 56 इंच का सीना, जो 56 इंच का सीना बताते हैं, उनका 43 इंच का सीना नहीं है।
साथियों, आपको बता दें कि कुछ दिन पहले एक साथ Nupur Sharma के बयान से प्रॉफिट मोहम्मद साहब के जो ऊपर टिप्पणी करी है, एक रात में 20 राज्यों में हिंसा फैली है। कानपुर से मुरादाबाद, प्रयागराज, तमाम ऐसे जगह पर दंगा फैले हैं जहां पर कई सारे हत्या भी हुए। झारखंड में आपने देखा होगा रांची में कि किस तरीके से मुजाहिदीन की हत्या कर दी गई। आपको बता दें कि उसके बाद योगी सरकार एक्शन में है, बुलडोजर लेके कई घर को ढा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट खामोश, हाई कोर्ट खामोश, क्या हो रहा है इस देश में, मैं आपसे जानने की कोशिश।
मैं से जानने की हमसे कोशिश मत कीजिए, ये बीजेपी से कोशिश कीजिए जानने की कि जिनकी दुकान नफरत की दुकान थी। मैं आपको बता दूं, कपिल मिश्रा, सुनिए, जिस दिल्ली में आप खड़े हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं, जुडिशियरी पे इनका कब्जा है, इनका कब्जा है।
सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं बोलती? कोर्ट क्यों नहीं बोलता? किसका नाम बोले, किसका?
गुगई, अरे बीजेपी भारतीय जनता पार्टी कब्जा है। मैं आपको उदाहरण देता हूं, आपके यहाँ कपिल मिश्रा जैसे लोग जिन्होंने दंगा फैलाया, उन्हें मंत्री बनाया गया। अब Nupur Sharma जब वो प्रॉफेट मोहम्मद के प्रति गलत बोलती है, तो जब आपने वो तैयार किया पहले प्रोडक्ट, उसे मार्केट में भेजा, और अब आप उसे बोलते हैं कि हमारा को लेना देना नहीं है, आपने सस्पेंड कर दिया। इतने लोगों में नफरत फैला के बताइए किसके बारे में गलत बोले, बताइए किसके,
आप भी कम नहीं बोलते हैं, आप भी कम नहीं बोलते हैं। आपने Home Minister को टकला बोला है और प्रधानमंत्री को चोर बोला आपने।
बताता हूं, उसका जवाब दे दे, उसका जवाब दे दे। जो 139 करोड़ लोगों में नफरत फैलाते उन्हें आप पूछेंगे? बताइए। जो अपने घर के अंदर डिवीजन कर दे, जो अपने जनता को, अपने बच्चों को मरने पर मौत के मुंह में डाल दे, उसको पूछने का काम करेंगे? उसे गाली देने का काम होना चाहिए, उसे जेल में भेजने का।
गाली देंगे आप, जेल में डालेंगे आप।
अरे मैं वो जेल में होना चाहिए ऐसे लोगों को जो अपने लोगों की हत्या करा रहे हैं।
आप राहुल गांधी की भाषा मत बोलिए।
राहुल गांधी की भाषा बताइए, राहुल गांधी, सुनिए सुनिए, मैं आपको नहीं, मैं बता दूं राहुल गांधी की भाषा, राहुल गांधी की भाषा देखिए, इतना सुनिए, इतना जुल्म होने के, सुनिए, इतना जुल्म होने के बाद भी मेरे नेता ने कभी गलत नहीं बोला।
जोड़ने की है,
आपके नेता ने कहा कि पूरे देश में पेट्रोल छिड़का हुआ है, किरोसिन छिड़का हुआ है, एक चिंगारी में आग लग जाएगी तो
हुआ है,
कमाल कर रहे हैं आप कमाल, आपने लगवा दी आपके, अरे मीडिया ने लगवा दी आग, मीडिया ने आग इसलिए लगवा दी कि आपने सच नहीं दिखाया।
हिंदुस्तान में आग लग जाएगी। आप लगाएंगे? क्या बोल रहे हैं?
बिल्कुल बोल रहे हैं आपने।
आदमी भी नहीं समझ पा रहा।
देखिए एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप लोगों ने सच नहीं दिखाया। आपने क्यों नहीं कहा कि Nupur Sharma ने बयान गलत दिया? 20 राज्यों में जहां लोगों में हिंसा फैली उसके लिए जिम्मेवार बीजेपी है, पूरी तरह बीजेपी है। नफरत की दुकान
कह रहे हैं कि जिम्मेदार बीजेपी है।
बात सही है। ये जो नफरत की दीवार पैदा किया है, नफरत फैलाया है, वो बीजेपी ने फैलाया है। जो हर शहरों में आग लगी हुई है, किसके वजह से लगी है? भारतीय जनता पार्टी की वजह से लगी है।
चलिए चलिए, हाँ बोलिए।
भारत तोड़ने
ये एक मिनट, जो बीजेपी के लोग गवर्नमेंट में है, ये अनकॉम्पिटेंट लोग हैं। देश का विकास या देश की तरक्की या देश की भलाई के लिए इनके पास कोई एजेंडा नहीं है। सिर्फ एक ही एजेंडा है इनका, मजहबी। उसको ये फैलाते हैं जिससे देश में द्वेष हो रहा है और देश बहुत बुरी स्थिति में है।
चलिए चलिए चलिए।
और एक मिनट जी, राहुल गांधी वाहिद एक शख्स ईमानदार है जिसकी कसम खाई जाती है, सिर्फ उसको द्वेष भावना से परेशान किया जा रहा है। और इनकी
कह रहे हैं कि पप्पू बनाते पुनाते पूरे देश को पप्पू बना दिए।
नहीं, पूरे देश को नहीं, एक मिनट, पूरे देश को नहीं, बल्कि राहुल गांधी ने इनको पप्पू बना दिया।
ना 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 ना, कह रहे हैं
राहुल गांधी ने
देखिए,
मोदी
परेशान।
पप्पू वो व्यक्ति है, पप्पू वो व्यक्ति है Amit shah, मोदी, जिन्होंने झूठ बोलने का, और पप्पू हर वो व्यक्ति है, चाहे वो मीडिया से ताल्लुक रखता है या आम व्यक्ति है कि जो सही झूठ बोलना जानता है वो पप्पू है।
पूरे देश को बना दिया।
लेकिन राहुल गांधी के बारे में आप देखिएगा जनता ने कैसा स्वीकार किया है, ये जनता आपको दिखाई नहीं देती। पप्पू वो लोग हैं जो राहुल गांधी का अपमान करने का काम किया।
विकल्प क्या है कांग्रेस पार्टी के पास? विकल्प
कांग्रेस पार्टी के पास राहुल गांधी अपने आप में विकल्प है, ये जनता दिखाई नहीं दे रही, ये विकल्प चुनने के लिए बैठी है।
राहुल गांधी अपने पहले,
विकल्प दिखाई दे रहा।
राहुल गांधी पर आप मुझे बताइए कौन सा एलिगेशन साबित हुआ?
राहुल गांधी पहले प्रधानमंत्री बन सकते थे।
आप मुझे बताइए कि राहुल गांधी के बारे में जो आप बात कर रहे हैं उन पे कौन सा एलिगेशन लगा? मोदी जी पर खुद बलात्कार का एलिगेशन है, झूठ विधानसभा मोदी जी पे सुनिएगा, बिल्कुल मोदी जी के ऊपर आप दिल्ली विधानसभा में बिल्कुल होशोबाजी से बोल रहा हूं, मोदी जी के ऊपर बलात्कार का
ना ना ना, क्या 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 क्या, फिर से एक मिनट, हल्ला मत कीजिए। आवाज में आप बोल रहे हैं
होश में ही है सब,
सुनिए, बलात्कार का एलिगेशन लगा, विधानसभा में चर्चा हुई, आपने देखा नहीं?
मोदी पे।
बाकायदा एफिडेविट दिखा करके कि जब मुख्यमंत्री थे तो उस लड़की का बलात्कार हुआ, और लेकिन संजय सिंह उसके वकील बताए जाते हैं।
सन्यासी आदमी के बारे में।
अरे सन्यासी कैसे हैं? उनकी शादी हो चुकी थी, सन्यासी कैसे हैं? आप बताइए।
किसको कहते हैं?
आप नहीं, देखिए मैं जवाब देता हूं, सन्यासी कैसे हैं? जो अपनी पत्नी को छोड़ के भाग जाए वो सन्यासी है? जो अपनी पत्नी को छोड़ के भाग जाए वो सन्यासी होता है? सन्यासी किसे कहते हैं? जो संसार के सब सुखों को त्याग दे।